दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि जो आपकी मोबाइल की स्क्रीन है उसको आप laptop के अंदर मिरर कैसे कर सकते हो और कैसे कैसे उसको यूज़ कर सकते हो। बिल्कुल आसान तरीका है जो मैंने इसकी थंबनेल में बताया, बिल्कुल आसान से अभी आप दो मिनट में सीख जाओगे कि कैसे आपको जो आपकी मोबाइल की स्क्रीन है, जो इस मोबाइल की जो ये स्क्रीन है, ये आप यहाँ पे laptop में मिरर कैसे कर सकते हो। मैं बिल्कुल आपको प्रोसेस सारा बताऊँगा। इसके लिए आपको तीन चीज़ें चाहिए, एक मोबाइल चाहिए, एक उसके अलावा आपका laptop तो चाहिए ही चाहिए, और ये एक आपको डाटा केबल चाहिए जिससे आप अपना मोबाइल कनेक्ट कराओगे। तो अभी मैं पहले आपको laptop की प्रोसेस बताता हूँ कि laptop के अंदर आपको क्या करना है। एक छोटा सा सॉफ्टवेयर है, बिल्कुल छोटा सा, वो आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा और उसके बाद आपका बाकी का काम मैं आपको बता दूंगा। लेकिन वो कैसे करना है उसमें भी थोड़ी ट्रिक है, तो वो ट्रिक आपको अभी देखनी पड़ेगी। तो उसके लिए अभी मेरे laptop की स्क्रीन पे आते हैं और मैं यहाँ दिखाता हूँ कि आपको क्या सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना है। तो ये laptop की स्क्रीन है। अभी मैं यहाँ पे क्रोम ब्राउज़र खोलता हूँ। मैंने ऑलरेडी इसको सर्च करके रख रखा है, मैं अभी यहाँ सर्च करके आपको दिखाता। ये आपकी है जिसकी स्पेलिंग है C R C P Y, script स्क्रिपी कुछ करके इसका नाम है। ये आपको ओपन कर लेना है। ये वाला नाम जो है मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, इसका लिंक भी दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में। आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो इस पर बहुत सारा कुछ डाटा लिखा मिलेगा आपको। आपको इस डाटा से कोई लेना देना नहीं है, आपको सीधा यहाँ जाना है। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा लेटेस्ट, बस आपको इस लेटेस्ट के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप लेटेस्ट पर क्लिक करोगे तो ये ऐसे आ जाएगा। उसके बाद यहाँ आपको ये नीचे थोड़ा आना है, यहाँ पे आपको ऑप्शंस मिल जाएंगे। आपका जो कंप्यूटर है वो सिक्सटी फोर बिट है कि थर्टी फोर बिट है, ये आपको यहाँ पे लिखा मिलेगा, वो उसके अकॉर्डिंग है। तो मैं अभी आपको, अगर आपको पता नहीं है कि आपका कंप्यूटर कौन है कौन सा है, तो आपको यहाँ बैक जाना है। उसके बाद आपको यहाँ पे खोलना है या फिर यहाँ पे कहीं पे भी आपको क्लिक करके प्रॉपर्टी पे क्लिक करना है। जैसे ही आप प्रॉपर्टी पे क्लिक करोगे ना, यहाँ आपका लिखा मिलेगा सिस्टम टाइप सिक्सटी फोर बिट का मेरा सिस्टम है, बारह जी बी की रैम। तो अभी आपको क्या करना है, उसके बाद ये बंद कर दिया, सिक्सटी फोर बिट का है मेरा, तो आपको यहाँ पे जाना है क्रोम ब्राउज़र पे। सिक्सटी फोर बिट को हम यहाँ से डाउनलोड कर लेंगे। जो जिप फाइल है ये हमारी डाउनलोड हो जाएगी। ये पच्चीस एम बी की फाइल है। आप अगर कहोगे तो मैं इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, लेकिन आप, मैं यही सजेस्ट करूंगा कि जो लेटेस्ट वर्जन है वो आप इसकी वेबसाइट से जाके अगर सर्च करोगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। उससे अगर आप इसको डाउनलोड करोगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो इसको एक बार डाउनलोड होने देते हैं। तो अभी हमारा ये सॉफ्टवेयर जो है वो डाउनलोड हो चुका है। अब हम इसको ओपन करेंगे। ओपन करने के लिए यहाँ से भी हम ऐसे ओपन कर सकते हैं, लेकिन हमें ना डाउनलोड फोल्डर में जाके इसको ओपन करना है। तो अब हमने अपने laptop का डाउनलोड फोल्डर हम ओपन कर लेते हैं। यहाँ पे हमारा ये डाउनलोड्स है। डाउनलोड्स में आपका ये दिख ही रहा है, ये यहाँ पे जो अभी हमने डाउनलोड किया है ये यहाँ पे आ गया आपका। आपको इसको एक्सट्रैक्ट कर लेना। आपके पास जो भी फाइल है, सबसे पहले तो हम इसको कॉपी करके स्क्रीन पे ले जाते हैं, जो डेस्कटॉप है वहाँ ले जाते हैं इसको। यहाँ से हमने इसको यहाँ पेस्ट कर लिया है। पेस्ट करने के बाद आपको यहाँ पे इसको एक्सट्रैक्ट करना है। एक्सट्रैक्ट कर सकते हो आप। यहाँ पे मैं एक्सट्रैक्ट here कर देता हूँ और ये आपका ये पूरा का पूरा यहाँ पे एक्सट्रैक्ट हो गया है। एक्सट्रैक्ट होने के बाद ये अभी खुल गया है पूरा, आपको इसका फोल्डर बना लेना है। आपको क्या करना है, फोल्डर के अंदर ये जितनी भी इसकी फ़ाइल है इनको आपको एक फोल्डर के अंदर डाल लेना है। ये डल गई। तो अब इतना काम हो गया। इतना काम होने के बाद अब आपको जाना है अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर। अब मैं आपको मोबाइल फ़ोन का बताता हूँ कि मोबाइल फ़ोन में आपको क्या करना है। आपको मोबाइल फ़ोन ओपन करना है और आपको सबसे पहले तो अपने जो मोबाइल का है डेवलपर ऑप्शन जो है वो आपको ओपन कर लेना है। तो आप यहाँ पे जाओगे अबाउट में फ़ोन में आपका मिल सकता है। यहाँ पे आपका जो एंड्रॉयड वर्जन है, इससे नीचे जो बिल्ड नंबर होता है इस पर देखो ये no no need you are already developer. आपको बिल्ड नंबर वाले पे तीन चार बार क्लिक करना है और अगर आपको यहाँ पे भी नहीं मिल रहा तो आपको यहाँ आना है। यहाँ पे आपको डेवलपर में जाना है, डेवलपर ऑप्शंस में। तो आपको यहाँ से इसको एक बार पहले तो ऑन कर लेना है। उसके बाद आपको दोबारा से डेवलपर में जाना है। ये अभी मैं वन प्लस का मेरे पास ये नोड है, इसके अंदर मैं बता रहा हूँ आपका जो भी मोबाइल फ़ोन है अगर आपको नहीं मिल रहा है तो आप उसके लिए यूट्यूब पे वीडियो देख लीजिए कि आपका डेवलपर ऑप्शन कहाँ है, आपको मिल जाएगा। तो अभी हमारा ये सिस्टम के अंदर डेवलपर ऑप्शन है, तो हम यहाँ इस पर जाते हैं। डेवलपर ऑप्शन पे जब हम जाएंगे तो हमें सबसे पहले तो यहाँ पे जो आपका डीबगिंग है ये ऐप कैसे ऑफ होगा, आपको इसको ऑन करना है। जैसे ही आप इस पर ओके करोगे तो ये आपका ऑन हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे सिक्योरिटी डीबगिंग का भी ऑप्शन एक होता है, कुछ मोबाइल फ़ोन्स में होता है, कुछ में नहीं होता है। अगर आपके मोबाइल फ़ोन में है तो आप उसको ऑन कर लीजिए, अगर नहीं है तो ज़रूरत नहीं है ऑन करने की, ठीक है। अभी यहाँ से हम इसको ऑन कर लेते हैं। ये हमारा आ गया है। ये ऑन करने के बाद ये when wifi वाला भी अगर आप चाहो तो please connect to a WiFi network. अभी वाईफाई नेटवर्क से हमारा कनेक्टेड नहीं है, अगर आपका है तो आप इसको ऑन कर लेना। उसके बाद आपको क्या करना है, डीबगिंग के लिए आपको इसको अपनी डाटा केबल को इसके साथ कनेक्ट कराना है। दोस्तों बहुत पसीने आ गए हैं तो वीडियो बनाने में बहुत मेहनत हो रही है, तो वीडियो को प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो अब मैं आगे का प्रोसेस आपको बताता हूँ कि उसके बाद क्या करना है। ये आपका इतना काम हो गया, इतना काम होने के बाद आपको कुछ नहीं करना है। उसके बाद आपको फिर अपनी laptop की स्क्रीन में आना है और laptop की स्क्रीन में आने के बाद आपका यहाँ पे ये सॉफ्टवेयर जो है वो आपको एप्लीकेशन जो है वो आपको ऑन कर लेनी है। अभी हमारा सॉफ्टवेयर डाउनलोड हो गया, मेरे दोनों चीज़ हो चुकी हैं और ये हमने एक उसके अंदर एक्सट्रैक्ट कर लिया एक फोल्डर के अंदर। तो अब मैं आपको दिखाता हूँ कि जो मेरी मोबाइल की फ़ोन की ये स्क्रीन है, मान लो मैंने अपने मोबाइल फ़ोन पे ये भी यहाँ पे मैंने पबजी चला दिया है। पहले मैं पबजी ऑन कर लेता हूँ। अब मैंने पबजी ऑन कर दिया है। अब मैं ये पबजी अपने इस laptop की स्क्रीन पे ऑन करके आपको दिखाता हूँ कि जो ये स्क्रीन है ये यहाँ पे अब चलेगी। आपको क्या करना है, जब ये आपका डाउनलोड हो जाएगा उसके बाद आपको अपने इस फोल्डर में आना है। जैसे आप अपने मोबाइल का काम कर दोगे तो इसके अंदर आपको ये काफ़ी सारी फाइल्स मिलेंगी। इनमें से सो जो स्क्रैक्रीपी करके फाइल हैं ये तीन हैं, वैसे तो सारी ही हैं लेकिन ये मेनली तीन चार पांच फाइल हैं। इनमें से आपको जो ये नॉन कंसोल वाली फाइल है, इस नॉन कंसोल वाली है, कंसोल है नॉन कंसोल है, तो आपको नॉन कंसोल वाली पे डबल क्लिक करना है। एक बार करना है, एक बार में नहीं होगा तो आपको फिर दूसरी बार करना है। जैसे ही आप क्लिक कर दोगे तो आपकी ऐप ओपन हो जाएगी और आपके जो मोबाइल की स्क्रीन है वो यहाँ पे मिरर होनी होनी शुरू हो जाएगी। देखो अभी दिखाता हूँ मैं आपको, ये देखिए ये मेरे मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन है। ये अभी देखो आवाज़ कम हो रही है, वो वहाँ पे भी हो रही है। तो ये जो मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन है ये सारी की सारी वहाँ पे चल रही है। मैं जो जितनी भी यूज़ करूँगा पूरी की पूरी आप यहाँ से मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन वहाँ पे यूज़ कर सकते हो। और उसके अलावा आप इसको यहाँ से भी कंट्रोल कर सकते हो, अगर आप चाहो तो इसको यहाँ से भी आप कंट्रोल कर सकते हो। मान लो ये मैंने एग्जिट कर दिया अब, तो डिस्प्ले मेरी यहाँ पे सीधी होके आ गई है। अब मैं इसके अंदर जो भी अपनी ऐप है उसको अगर ऑन करना चाहूँ तो यहाँ से मैं डायरेक्ट उसको ऑन कर सकता हूँ। और ये ऐसे करके मेरी ऐप जो बंद हो रही है, उसके अलावा जैसे अगर मुझे यूट्यूब चलानी है तो मैं यूट्यूब पे क्लिक करूँगा तो मेरी पूरी जो मोबाइल की ऐप है वो सारी की सारी इसके अंदर चलेगी। बस इसके अंदर थोड़ा की मैपिंग का है वो आपको खुद करनी पड़ेगी। उसके अलावा ये तो आपकी पूरी की पूरी जो है यहाँ पे चल सकती है। पूरी जो भी वीडियो आपको चलानी है आपको वीडियो पे क्लिक करना है
कॉलेज में बैठा था तो बात चली, किसी को कोई गाड़ी लेनी है, किसी को बाइक लेनी है, लेकिन अपना सीन फाइनल था, अपने को आईफोन लेना।
तो ये बड़ी होगी, यहाँ से आप इसको ऐसे बड़ी भी कर सकते हो।
घर वाले खर्ची देते थे, लेकिन इतने पैसे।
तो ये मैंने बंद कर दिया। तो ये तरीका था, इस तरीके से आप इस ऐप के थ्रू अपनी जो है मोबाइल की जो स्क्रीन है वो laptop के अंदर दिखा सकते हो। अगर अभी भी आपका कोई डाउट है तो आप हमें नीचे कमेंट कर सकते हो, वहाँ से मैं आपको पूरा का पूरा प्रोसेस बता दूंगा। तो दोस्तों आपने ये चीज़ देख ली होगी कि कैसे मैंने ये कनेक्ट कराया, कैसे मैंने मेरे मोबाइल फ़ोन की जो स्क्रीन है वो laptop के अंदर चला दी। आप भी ऐसे ही करके अपने मोबाइल फ़ोन की जो स्क्रीन है वो laptop में चला सकते हो और उसको यूज़ कर सकते हो। और ये बिल्कुल आसान तरीका है और इससे आसान कोई और तरीका है नहीं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है और आपको ये वीडियो नॉलेजेबल लगी है तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं अगली किसी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।